तो जैसे कि हमने आपको बताया कि ABHA ID यानी आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट कैसे बनाया जाता है। आपके कंप्यूटर पर या मोबाइल पर इंटरनेट चलाने के लिए एक एप्लीकेशन होती है, जिसे गूगल क्रोम बोलते हैं। ये लाल कलर, ग्रीन कलर और येलो कलर में एक सर्कुलर सॉफ्टवेयर होता है। इस पर हम क्लिक करेंगे, ये सॉफ्टवेयर इंटरनेट चलाने के लिए यूज़ होता है। इस पर क्लिक करेंगे। ऊपर सबसे ऊपर एड्रेस बार होता है, सेम ऐसे ही मोबाइल में होता है, सेम ऐसे ही कंप्यूटर पे होता है। इस पे लिखेंगे create ABHA Ayushman Bharat health account. Ayushman Bharat health account use होता है, एक चौदह डिजिट का नंबर होता है जो यूज होता है किसी भी इंसान की हेल्थ की डिटेल्स को डिजिटलाइज करने के लिए। हेल्थ की डिटेल्स को डिजिटलाइज करने के लिए Ayushman Bharat health account use होता है। अब आप जब क्रिएट आभा पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले ऑप्शन आएंगे using Aadhaar, using driving licence. हमने जैसे कि आपको ट्रेनिंग में भी बताया, आप हमेशा यूजिंग आधार ही करेंगे और आधार से रिलेटेड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। इस पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, आधार नंबर डालेंगे। आधार नंबर ट्वेल्व डिजिट का होता है। आधार नंबर डाल दिया है। उसके बाद I agree पे क्लिक करेंगे और यहाँ एक नंबर दिखाई देंगे जिसमें कुछ मल्टीप्लाई प्लस माइनस होगा तो उसका आंसर लिखेंगे। जैसे यहाँ लिखा है उन्नीस माइनस सत्रह, तो आंसर हुआ दो, वो लिखेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब जिनका आधार नंबर होगा उनके पास एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी गया है, छः डिजिट का OTP number triple seven two seven three. उसके बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और एक आभा नंबर बनकर सामने आ जाएगा। इस आभा नंबर को अपने फ़ोन में या जिसका भी आप आभा बनवा रहे हैं उनके फ़ोन में सुरक्षित कर देंगे। हो सकता है बीच में एक और प्रोसेस आए, एंटर मोबाइल नंबर, तो वहाँ मोबाइल नंबर भी डालेंगे। कई बार सीधा आधार नंबर डालने से भी आभा नंबर बन जाता है और मोबाइल नंबर दूसरी बार मोबाइल नंबर डालने से फिर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आता है। और ऐसे ही आप सबका आभा नंबर बनाएंगे और उनका नाम रजिस्टर में नोट करेंगे, नाम, आधार नंबर और आभा नंबर, जैसे ये सामने।